बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ अल्लाह ताला के फ़ज़ल करम से आप सब खैरियत से होंगे। तो आज मैं लेकर आई हूँ एक और सिंपल आसान सी रेसिपी, बहुत कम मसालों में बनके तैयार होगी और बहुत फेमस और सबकी पसंदीदा Qeeme Ki Tahri। तो चलिए बिस्मिल्लाह करके स्टार्ट करते हैं अपनी रेसिपी। तो आइए देखते हैं Qeeme Ki Tahri बनाने के लिए हमें क्या-क्या Ingredients चाहिए। सबसे पहले हमने यहाँ पर लिए हैं 500g golden Sela Rice और ये हमने 2 से 2.5 घंटे भिगो कर रख दिए थे और अब ये देखिए अच्छे से पूरे फूल गए हैं बहुत अच्छे से। यहाँ पर हमने 500 ग्राम ही कीमा लिया है और इसको हमने धोकर अच्छे से 3-4 पानी से इसको धोकर स्ट्रेनर में स्ट्रेन करके रख दिया था और ये अब अच्छे से ड्राई हो गया है। 2 बड़े साइज़ के टमाटर लिए हैं हमने, इसको ऐसे कट कर लिया है। एक बहुत छोटी सी प्याज ली है, उसको हमने स्लाइसेस में काट लिया है। यहाँ पर हमने ड्राई पाउडर लिए हैं, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर है, आधा चम्मच धनिया पाउडर है, नमक अपने जायके के हिसाब से लिया है और आधा टीस्पून ही हमने हल्दी पाउडर लिया है। आधा एक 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 टेबल स्पून भर के हमने लहसुन अदरक का पेस्ट लिया है। 2 हरी मिर्च ली हैं हमने, ऐसे छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिए हैं। ये हमने थोड़ा Garnish के लिए हरा धनिया लिया है और थोड़ा हमने यहाँ पर आधा चमचा ज़ीरा और 10 से 12 Kali mirch ली हैं। तो चलिए बिस्मिल्लाह करके अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्लेम हमने ऑन कर दी है अपनी, उस पर हमने आज हम ये Qeeme Ki Tahri अपनी प्रेशर में कुक करेंगे। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर अपना इसमें 1 कप ऑयल डाल दिया है। अब हम अपने तेल को हीट होने देंगे और फिर हम उसके अंदर अपने सबसे पहले हम इसमें सारे मसाले, ड्राई मसाले सब शामिल कर देंगे। तेल हीट हो चुका है हमारा। अब हम इसमें सबसे पहले अपनी प्याज शामिल करेंगे। ये हम अपनी प्याज को थोड़ा गोल्डन होने देंगे। जब हमारी प्याज गोल्डन हो जाएगी तो हम इसके अंदर अपना Kali mirch और ज़ीरा शामिल करेंगे। थोड़ा इसको हम गोल्डन ब्राउन होने तक प्याज को भूनेंगे। ये देखिए हमारी प्याज गोल्डन ब्राउन हो गए होने वाली है। अब हम इसमें अपना ज़ीरा और Kali mirch ऐड कर दिए हैं हमने। इसमें थोड़ा ज़ीरे को चटकने देंगे, इसकी खुशबू तेल में शामिल होने देंगे 30 सेकंड तक के लिए। अब इसमें हम अपना लहसुन अदरक कच्चापन जाने तक अपना लहसुन अदरक को फ्राई करेंगे तेल में अच्छे से। हमने अपने इसमें टमाटर भी डाल दिए हैं। टमाटर को सॉफ्ट होने तक हम इसको भुनाई करेंगे। इसमें हम अपने अब अपने सारे ड्राई मसाले भी डाल देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने इसमें अपने सारे ड्राई मसाले भी डाल दिए हैं।
इसको हम अपने अच्छे से कच्चापन जाने तक भूनेंगे। थोड़ा सा हम इसमें पानी शामिल करेंगे ताकि हमारे मसाले जले नहीं और अच्छे से कुक हो जाएं हमारे मसाले। तो अब हम इसको अच्छे से इसकी भुनाई करेंगे। एक से डेढ़ मिनट तक हम अपने मसाले की भुनाई करेंगे। ये देखिए बहुत अच्छा कलर आ रहा है हमारे मसाले में, माशाल्लाह से बहुत अच्छी खुशबू आ रही है हमारे मसाला भुनने की। अब इसमें हम अपना कीमा शामिल करेंगे। हम इसमें अपना कीमा शामिल कर देंगे और कीमे को अच्छे से मसाले में मिक्स कर देंगे। अच्छी तरह इसको मसाले में हम मिक्स कर देंगे और इसको हम दो से दो से तीन विसल लेंगे अपने प्रेशर कुकर में। हमारे कुकर में बहुत जल्दी सीटी आती है तो इसलिए हम दो से तीन विसल में पकाएंगे अपने कीमे को। आप अपने प्रेशर कुकर के हिसाब से इसमें विसल लीजिएगा, जितने में जितनी विसल में आपका कीमा सॉफ्ट हो जाएगा। तो हम अपने प्रेशर में दो से तीन विसल लेंगे। तो देखिए दो से तीन विसल इसमें आ गई थी, हमने इसको प्रेशर में छोड़ दिया था। अब हमारा इसमें प्रेशर भी ख़त्म हो गया है। अब हम इसको खोल कर देखते हैं कि हमारा कीमा कितना टेंडर हुआ है। तो ये देखिए माशाल्लाह से बहुत अच्छा हमारा कीमा गल चुका है, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है इसके अंदर से। मगर इसमें अभी थोड़ा पानी रिलीज़ कर दिया है कीमे ने, तो हम एक मिनट तक इसका पानी ड्राई करेंगे और इसकी भुनाई करेंगे थोड़ी सी कीमे की। उसके बाद हम इसमें अपने चावल ऐड करेंगे। ये देखिए ऑलमोस्ट हमारा कीमा भुन चुका है। अब हम इसमें अपने चावल ऐड कर देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चावल हमारे अच्छे से सोख हो गए हैं, भीग गए हैं, ये बहुत सॉफ्ट हो रहे हैं। इस पॉइंट पे हमें चावल बग़ैर पानी के चम्मच चलाना नहीं होता है। जब हम इसमें पानी डाल देंगे हम इसको जब चलाएंगे, वरना अगर हम ऐसे ही चला देंगे तो हमारे चावल टूटने का डर रहता है। हमारे 500 ग्राम चावल थे, मैंने इसमें एक लीटर पानी शामिल किया है। मेरे एक लीटर पानी मुझे बहुत रहेगा इसके अंदर और मैं इसमें दो से तीन विसल लूँगी। मैंने आपको पहले बताया है मेरे प्रेशर कुकर में थोड़ी सीटी जल्दी आती है, तो इसलिए मैं इसमें दो से तीन विसल लूँगी और फिर जब हम दिखाते हैं आपको सर्व करके। देखिए दो से तीन विसल आ गई थी, हमने इसको प्रेशर में छोड़ दिया था। अब हम इसको खोल कर देखते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखिए अल्हम्दुलिल्लाह हमारे Qeemekitahri कितनी ज़बरदस्त तैयार हुई है, बिल्कुल खिली खिली बनी हुई है, एक एक चावल का दाना बिल्कुल खिला हुआ है। अब हम इसको ये देखिए, हम इसको आपको ये देखिए हम इसको आपको सर्व करके दिखाते हैं। तो देखिए माशाल्लाह से हमारी Qeemekitahri बनके तैयार हो गई है। हम इसमें थोड़ा सा हरा धनिया की Garnish कर देंगे। माशाल्लाह बहुत अच्छी बनके तैयार हुई है। आप ज़रूर मेरी रेसिपी को ट्राई कीजिएगा। इसको हम दही के साथ और सलाद चटनी के साथ सर्व करेंगे। आप जो जिसका मन हो आप भी सर्व कीजिएगा और ज़रूर खिलाइएगा अपने घर में बना के हमारी रेसिपी को। माशाल्लाह बहुत जायकेदार बनकर तैयार हुई है। आप मेरी रेसिपी को ज़रूर फॉलो कीजिएगा। बहुत कम मसालों में और बहुत जल्दी रेसिपी हमारी बनकर तैयार हुई है। ये आपके घर में ज़रूर पसंद आएगी सबको। तो बस इतना ही कहना चाहती हूँ। आप अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और मेरी वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा। तो चलती हूँ, फिर दुआओं में याद रखिएगा। इंशाल्लाह फिर लेकर आऊँगी एक और नई आसान सिंपल सी रेसिपी। तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय, अल्लाह हाफिज़।